आम आदमी पार्टी से राज्यसभा सांसद संजय सिंह की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। कुछ दिन पहले ही वह दिल्ली शराब घोटाले मामले में जेल से छूटे हैं। अब यहाँ एमपी एमएलए कोर्ट ने बीते वर्ष सुनाई गई सजा को बहाल कर दिया है। इस कारण उन्हें 9 अगस्त तक सरेंडर करना होगा। जानकारों का कहना है कि उन्हें तत्काल जमानत नहीं मिलेगी। इस कारण जेल जाना तय है। यदि हाईकोर्ट से राहत नहीं मिली तो उनकी राज्यसभा सदस्यता भी खतरे में पड़ सकती है। तेईस साल पुराने मामले में सुल्तानपुर कोर्ट से आप सांसद संजय सिंह समेत छह लोगों को कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। कोर्ट ने 2001 में बसपा सरकार के कार्यकाल में धरना प्रदर्शन और रोड जाम करने के मामले में आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह और सपा के पूर्व विधायक अनूप संडा समेत छह आरोपियों की तीन महीने की सजा बरकरार रखी है। मंगलवार को एमपी एमएलए कोर्ट की न्यायाधीश एकता वर्मा ने आरोपियों की सजा खत्म करने की अपील खारिज कर दी। कोर्ट ने आरोपियों को 9 अगस्त को निचली अदालत में आत्मसमर्पण करने का आदेश भी दिया है। यहाँ से जेल जाना तय है। संजय सिंह के अधिवक्ता अरविंद सिंह राजा ने बताया है कि फैसले के विरुद्ध अब हाईकोर्ट में अपील करेंगे। हालाँकि 9 अगस्त को इस मामले में सभी को सरेंडर करना होगा, तत्काल जमानत नहीं मिलेगी, इस कारण जेल जाना होगा। आगे क्या होगा, यह हाई कोर्ट के ऊपर निर्भर है। आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह को इससे पहले शराब घोटाले मामले में छह महीने तक जेल में रहना पड़ा था। वहीं आपको बता दें कि दिल्ली बीजेपी ने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के खिलाफ तिहाड़ जेल के बाहर जोरदार प्रदर्शन किया है। केजरीवाल के इस्तीफे की मांग भी की है। इससे पहले सोमवार को दिल्ली हाई कोर्ट ने सीबीआई द्वारा गिरफ्तारी को लेकर कहा कि यह गिरफ्तारी बिना किसी कारण के तो नहीं हो सकती है। अर्थात कोर्ट ने केजरीवाल की गिरफ्तारी को वैध बता दिया था, जिसके बाद दिल्ली बीजेपी अरविंद केजरीवाल पर भड़क उठी है और मुख्यमंत्री पद से इस्तीफे की मांग कर रही है। बीजेपी ने तिहाड़ जेल के बाहर प्रदर्शन करते हुए कहा, अरविंद केजरीवाल को पद पर बने रहने का कोई नैतिक अधिकार नहीं बचा है, इसलिए अब दिल्ली की जनता भी मांग कर रही है कि उन्हें अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट भी इससे पहले उन्हें इशारा दे चुका है। दिल्ली भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने मंगलवार को दिल्ली की तिहाड़ जेल के बाहर जेल में बंद मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की इस्तीफे की मांग को लेकर आयोजित भाजपा के विरोध प्रदर्शन के दौरान यह संबोधन दिया। इस दौरान बड़ी संख्या में भाजपा निगम पार्षद, वरिष्ठ पदाधिकारियों एवं कार्यकर्ताओं ने नारेबाजी कर केजरीवाल से इस्तीफा देने की मांग की। फ़िलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी अपडेट के लिए बने रहिए live tv news के साथ।